ये हैं बलवान प्रजापत जो मिट्टी के मटके बनाते हैं। बलवान प्रजापत जो मिट्टी के मटके बनाते हैं उनकी मांग दूर दूर तक है। एक तरफ जहां मिट्टी के मटके बनाने वाले कारीगर काम छोड़ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बलवान सिंह प्रजापत अपने परिवार के साथ अच्छी गुणवत्ता के मिट्टी के मटके बना रहे हैं। इनके मिट्टी के मटके बनाने की पूरी प्रक्रिया देखने के बाद आप भी कहेंगे कि मिट्टी के मटके बनाना हुनर का काम है और यदि हुनर से अच्छी गुणवत्ता की चीज बनाई जाए तो फिर मांग की कमी नहीं होती है। नमस्कार दोस्तों, यदि आपके काम में हुनर और ईमानदारी है तो आपके काम की कद्र देश भर में हो सकती है। इसका उदाहरण है बलवान सिंह प्रजापत जी। ये मटके बनाते हैं और इनके मटके देश भर में जाते हैं। आज ये आपको बताएंगे कि मिट्टी के मटके बनाने की प्रक्रिया क्या है और जो प्योर मिट्टी के मटके होते हैं वो कैसे बनते हैं। ये वीडियो हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि आजकल मिट्टी के बर्तनों की मांग बढ़ रही है, इसीलिए जानकारी जरूरी है कि जो मिट्टी के मटके हम लेकर आते हैं वो कितनी मेहनत से तैयार होते हैं। तो पूरी प्रक्रिया जानेंगे बलवान सिंह जी से और नंबर भी देंगे हम वीडियो में ताकि आप इनसे संपर्क कर सकें और इनके मटके आप भी मंगवा सकें। जैसा आप जानते हैं हम ये वीडियो निःशुल्क बनाते हैं। कोशिश सिर्फ ये है कि अच्छा काम करने वालों को बढ़ावा मिले और आपको शुद्ध चीजों के बारे में जानकारी हो। तो चलिए शुरू करते हैं। Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। बलवान जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
जी बलवान जी, ये आप मिट्टी के बर्तन जो बनाते हो क्या विशेषता है और आपके जो देश भर में जाते हैं?
हाँ जी। ये शुद्ध मिट्टी के मटके हैं जी, और शुद्ध मिट्टी के मटके बना के हम अगले को देते हैं। इसका पानी भी शरीर के लिए सही है, फ्रिज के पानी से ज़्यादा अच्छा है। और जैसे आप देख रहे हो ये मिट्टी रखी है, इसकी पहले कुटाई होती है, फिर इसको भिगोया जाता है, भिगोने के बाद इसको छाना जाता है, तो उसके बाद फिर ये अंदर जाती है टाइट करके, इसके मशीन से पिंडे बनते हैं, फिर हाथ से उतारे जाते हैं। अगले दिन फिर टाइट होने के बाद इनकी घड़ाई होती है, घड़ने के बाद फिर इनको सुखाया जाता है, सुखाने के बाद इनको रंग पेंट करके ये भट्टी बनी हुई इधर, इसमें डाल के इनकी पकाई की जाती है। चार साढ़े चार घंटे पकाई के लग जाती हैं। पकाने के बाद इसको हम बाहर निकालते फिर इसकी गाड़ी भर देते हैं। तो
तो ये आपने बताया कि सारा काम हाथ से ही होता है, सिर्फ पिंडे मशीन से बनते हैं।
हाथ से सार पिंडे पिंडे मशीन से बनते हैं, और हाथ मशीन से नहीं बनते जी।
तो हाथ से क्यों बनाना पड़ता है, मशीन से नहीं बन सकते?
इनकी जो घड़ाई होती है ना इस टाइप की होती है, वो हाथ से ही होती है। लकड़ी का होता है वो थापा, मिट्टी की पिंडी अंदर डाली बाहर से, जैसे डेंटिंग का काम होता है फिनिशिंग वाला, ऐसे किया जाता है वो।
तो इसमें मिट्टी जो आप मंगवाते हो वो कहाँ से आती है?
ये मिट्टी आती है जी पास और से, बादली के पास से।
तो इकट्ठी मिट्टी आप यहाँ डलवाते हैं उसके बाद तो कई लोग कहते हैं कि इसमें केमिकल की भी मिलावट होती है।
हाँ, ये ये पड़ी है इधर ना, इसमें कोई केमिकल नहीं मिलता। अगर इसमें केमिकल मिल जाएगा तो ये मटका बनेगा ही नहीं इससे। ये प्योर मिट्टी है, प्योर मिट्टी से इसको गूंदना पड़ता है आटे की तरह, उसके बाद इसका मटका बनाया जाता है। फिर इसको सुबह घड़ने के लिए रखा जाता है, फिर इसकी रिपेयर होती है, फिर सुखाने के बाद डेंट पेंट करके फिर इसको भट्टी में डाल देते हैं जैसे इसमें।
तो ये जो आपने बताया कि इसको कलर करते हैं, उसमें कलर में कौन से क्या?
कलर में ये जो पहाड़ होते हैं ना, पहाड़ में जो लाल रंग निकलता है पत्थरों में से, वो रंग लेके आते हैं हम दिल्ली से।
अच्छा, वो तो बानी जो बोलते हो वो भी नेचुरल ही है।
हाँ, बानी बानी, हाँ, और नेचुरल है वो तो। वो तो जैसे घरों में थापे थुप्पे लगते हैं और ये साथी वगैरह मारते हैं बार त्यौहार, जैसे कल तीज थी तो तीजों पे भी ये साथी वो मिट्टी होती है। और ये काली मिट्टी होती है, एक सफ़ेद होती है खड़िया मिट्टी।
अच्छा, ये काली सफ़ेद जो पीछे लाइन देख रहे हैं हम मट, मटके पे और लाल, ये तीनों ही नेचुरल मिट्टी से करते हैं।
हाँ, ये उनकी वो नेचुरल मिट्टी है।
इसका मतलब यह है कि कोई केमिकल की मिलावट इसमें नहीं होती है और नेचुरल तरीके से मिट्टी की सारी प्रक्रिया होती है।
नहीं, इसमें कोई केमिकल नहीं मिलता। बस जैसे अभी सुखाई है, सुखाने के बाद इसमें डाल दी खड्डे में, खड्डे में मिक्स करके इसको छालने से, बारीक छालने से छाना जाता है, फिर ये टाइट होती है, उसके बाद ये अंदर ले जाके मशीन से निकाली जाती है, फिर हाथ से बनाए जाते हैं मटके।
तो ये जो हाथ से बनाने पड़ते हैं, आप बता रहे हो कि अब धीरे धीरे लोग ये काम छोड़ रहे हैं, क्यों छोड़ रहे हैं?
इसमें मेहनत ज़्यादा है। फिर दूसरी बात के मिट्टी नहीं मिल रही, मिट्टी इतनी महंगी होगी, बना करेंगे क्या, फिर रेट पूरा नहीं मिल रहा इसको, जितनी मेहनत उस हिसाब से रेट नहीं मिल रहा। अब आज बारिश आई, ये तो परिवार था जो सात लाख के अंदर रखवा दिया, नहीं तो सारा ख़त्म होना था सिस्टम।
मतलब बाहर मटके सुखाते हो मिट्टी के, कच्ची मिट्टी वाले,
अब वो देखो मटका रखा हो, जैसे बूंद लग गई, ख़राब हो गया, ये
तो उसमें अगर बारिश आ जाए तो दिक्कत हो जाती है।
दिक्कत हो जाती है,
तो इस तरह से ये इसमें रिस्क भी रहता है।
रिस्क तो रहेगी इसमें।
तो बलवान जी, क्या खास बात है कि जो लोग दूर दूर से आपके पास मटके लेने आते हैं, इस गांव में लेने आते हैं?
भाई दूर दूर से यही खासियत है कि हम ईमानदारी से काम करते हैं। अगर किसी ने गाड़ी में ले लिया 200 मटका, तो उसने बोल दिया अभी 5 मटके टूटे हुए हैं, तो हम उनके बदले का दे देते हैं। जैसे गांव में कोई ले गया, जाट जमींदार है, भाई तेरा मटका क्रैक है या पानी निकलता है, तो उसको रख जाए यहाँ पे दूसरा ले जा, या फिर हम घर पे दे आते हैं उसको, ऐसे कर देते हैं। बाहर भी ले जाते हैं तो ऐसा ही होता है। गाड़ी भर दी है तो गाड़ी में अगर बोल दिया 2-4 कंडम निकले, भाई कोई बात नहीं, तेरे पैसे कम हो जाएंगे उसमें।
अच्छा, मटकों की कोई पकाई में या उस तरह कोई फ़र्क होता है क्वालिटी में कुछ ऐसा कि जैसे कई बार देखते हैं कुछ मटके ज़्यादा दिन तक चलते हैं, कुछ कम चलते हैं।
वो ऐसा होता है जी, झुकाई के ऊपर बात होती है। अगर इसमें जैसे एक गठड़ी ज़्यादा डाल दिया तो मुड़ भी सकते हैं, जैसे टाइट ज़्यादा ईंधन होगा तो मुड़ जाते हो, और थोड़ा कम ईंधन रह गया तो पिल्ले रह जाते हैं, वो ज़्यादा वो कम चलते हैं। और बिचले साइज़ में हिसाब से अंदाज़ा देखा जाता है। ये अब तो चढ़ाई नहीं है भट्टी, अगर ये पक रही होती ना फिर आपको बताते हैं ये सही ताप पे आ गई है, अब इसमें माल सही निकलेगा बढ़िया।
बलवान जी, ये जो मटके की गुणवत्ता में फ़र्क आता है या इनकी जो क्वालिटी है वो कहाँ पर आता है? क्योंकि कुछ बहुत अच्छे होते हैं, कुछ इतने नहीं होते।
वो जी कुछ मिट्टी का फ़र्क होता है। मिट्टी अगर ज़्यादा हल्की आ गई, मिट्टी में कंकर ज़्यादा होंगे, कुछ बारीक बारीक छण होती है, अगर वो छालनी में से निकल गई तो वो मटका झिरे ही झिरेगा। दूसरी बात, हम इसमें पकाते हैं, इसका ये होता है थोड़ा सा हिसाब देखना पड़ता है। अगर ईंधन ज़्यादा डाल दिया है तो थोड़ा तेज़ पकेगा, सही इसकी सही पकाई होगी। अगर थोड़ा ईंधन कम झोंका गया इसके अंदर तो हल्का पकेगा, पिल्ला रह जाएगा। और रही बात काने झिरने वाली, ये सिर्फ बनाने का फ़र्क होता है। जैसे आप बता रहे हो काने झड़ जाते हैं, तो ये तो जो पिल्ला मटका रहेगा ना उसके झड़ भी जाते हैं और बढ़िया पकेगा उसका नहीं झड़ेगा।
तो मतलब तीन जगह क्वालिटी का फ़र्क आ गया मटके में।
हाँ तीन, हाँ जी, मिट्टी
एक तो मिट्टी बढ़िया होनी चाहिए, दूसरा बनाने का हुनर ठीक होना चाहिए, कारीगरी, और तीसरा जो पकाते हैं इस भट्टी में उसमें सही आंच होनी चाहिए।
हुनर, हाँ जी, इसमें सही यार, सही पके।
ताकि वो सही पके। तो ये आप तीनों चीज़ों का ध्यान रखते हैं, इसलिए गुणवत्ता बेहतर आती है।
हाँ जी।
तो दोस्तों, जैसा बलवान जी ने बताया कि ये गांव मटकों के लिए मशहूर है और दूसरी बात ये है कि क्वालिटी का पूरा ध्यान रखते हैं, मिट्टी का ध्यान रखते हैं, वो गुणवत्तापूर्ण होनी चाहिए। दूसरा, बनाने के लिए इनका हुनर कई सालों का अनुभव लिए हुए है और तीसरा, जो पकाते हैं उसमें भी ध्यान रखते हैं कि पकाई मिट्टी के मटकों की सही हो। इसी कारण इनके जो ये पीछे आप मटके देख रहे हैं ये क्वालिटी से भरपूर होते हैं, देश भर में लोग इनसे मंगवाते हैं। यदि आप ये मिट्टी के मटके लेना चाहते हैं तो नंबर हमने दिया हुआ है, आप संपर्क कर सकते हैं। देश भर में भिजवाते हैं तो आप बात करके ले सकते हैं या फिर इस गांव में आ सकते हैं। यहाँ भी इनके साथ ही जो मिट्टी के मटके तैयार करते हैं आसपास, यहाँ से भी आप सीधे ले सकते हैं। जुड़े रहे Technical Farming से। नमस्कार, जय हिंद।
नमस्कार।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।